बाईस जनवरी को राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा की गई थी। इसके बाद मंगलवार से मंदिर को सभी भक्तों के लिए खोल दिया गया। वहीं जब से मंदिर खुला है तब से भक्तों का सैलाब उमड़ रहा है। तस्वीरें बयां कर रही है कि लोग अपने आराध्य से मिलने के लिए कितने बेताब हैं। हालांकि प्रशासन लगातार भीड़ को काबू करने की कोशिश में लगा है, लेकिन भीड़ है कि रुकने का नाम ही नहीं ले रही है।
तो किसी को दर्शन करने में कोई परेशानी नहीं होती। जो आगे वाले लोग हैं सब दर्शन करके निकल
सर लोग लगातार सर लोग लगातार सड़कों पे बैठे हुए हैं, रास्ते की आवाजाही बंद है और एक ही रास्ता है अंदर बाहर के लिए।
एक चीज जानना चाहते हैं कि जो आरती आरती का समय है, तो आरती के समय दर्शन हो पा रहा है क्या?
सर
उस वजह से आरती की वजह से नहीं जा पाएंगे, ऐसा भी कुछ है?
देखिए, ऐसा कुछ नहीं है। अभी दर्शन तो लगातार चल करा रहे हैं, पर चूंकि संख्या लोगों की ज्यादा है और हम चाहते हैं लोग अपना धैर्य न खोएं, हमारी बात माने और धैर्यपूर्वक उन्हें इंतजार तो करना पड़ेगा। जो लोग आगे हैं जब वो दर्शन पूरा कर लेंगे तो पीछे वाले लोग आगे जाएंगे। मैं सिर्फ एक ही बात कहना चाहता हूँ, नंबर एक कि जो आगे वाले लोग हैं उनका दर्शन होने के पश्चात उनके पीछे वालों का दर्शन होगा। जो पीछे वाले उनके पीछे वालों को पहले दर्शन नहीं करने देंगे। सब एक निश्चित क्रम में दर्शन कर रहे हैं, व्यवस्थित तरीके से दर्शन कर रहे हैं और सभी के दर्शन पूर्ण होंगे।
सर लोग यहाँ सड़कों पे बैठे तो लोगों को बाहर आने की भी व्यवस्था, बाहर बाहर में दिक्कत हो रही है जब लोग यहाँ यहाँ सड़कों पे बैठे हुए हैं। सर
नहीं, देखिए, लोग बाहर निकल रहे हैं, बाहर आने वाला रास्ता ये नहीं बल्कि अन्यत्र से बाहर निकल रहे हैं। हमारे एंट्री एग्जिट गेट्स पहले से डिफाइंड है, उन्हीं रास्तों लोग जा रहे हैं। जो लोग अंदर गए हैं, जितने लोग बाहर निकले सब दर्शन करके बाहर निकल रहे हैं। और
पीयूष जी, नेबरिंग डिस्ट्रिक्ट से आपने क्या अपील की है कि वो अयोध्या की तरफ कूच न करें, लेकिन सब लोग दर्शन करना चाहते हैं?
देखिए, हम ये कहना चाहते हैं कि सभी लोग ये जान लें कि कल प्राण प्रतिष्ठा का कार्यक्रम हुआ है। लोगों में बहुत उत्साह है, श्रद्धा की भावना के साथ लोग दर्शन करने आते हैं। सभी लोग धीरे धीरे आने वाले दिनों में दर्शन करने आएंगे और सभी दर्शन कर पाएंगे। किसी को असुविधा ना हो, इसका ध्यान रखना हमारा प्रथम दायित्व है। उसी दायित्व का हम लोग निर्वहन कर रहे हैं और लोगों से अपील कर रहे हैं कि जो निर्देश पुलिस दे उन्हें माने। जिस होल्डिंग एरिया में पुलिस कहे कि यहाँ पर थोड़ी देर इंतजार कर लें, अब बैठ जाएं, और बैठ जाइए।
वहीं इस बीच राम मंदिर में प्रवेश को लेकर एंट्री एडवाइजरी जारी कर दी गई। अगर आप भी रामलला के दर्शन के लिए जा रहे हैं तो आपको कई बातों का ध्यान रखना होगा, वरना बिना दर्शन किए आपको लौटना पड़ेगा। मंदिर परिसर में खाने पीने की चीजों के साथ नहीं जा सकते हैं, फिर चाहे वो घर का बना खाना क्यों ना हो या फिर पैक्ड फूड ही क्यों ना हो। मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा के दौरान किसी भी तरह का इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस आप साथ में नहीं ले जा सकते। मोबाइल से लेकर इलेक्ट्रॉनिक वॉच, एयरफोन, लैपटॉप या कैमरा, ये सारी चीजें राम मंदिर में बैन कर दी गई है। मंदिर परिसर में बेल्ट और जूते वगैरह पहनकर भी नहीं जा सकते। साथ ही पर्स भी मंदिर के अंदर ले जाना अलाउड नहीं है। मंदिर में बिना पूजा के थाली के शायद ही लोग आते होंगे, लेकिन यहाँ फिलहाल आप पूजा सामग्री और थाली के ना आए, क्योंकि इस दौरान पूजा करने की अनुमति नहीं होगी।